जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज हम आपको लेकर के आए हैं indian army भर्ती किस राज्य में और किस ज़िले में हो रही है। तो हम आपको सभी जिस राज्य में भर्ती होने वाली है या हो रही हैं, सभी राज्यों के हम आपको वीडियो के माध्यम से आपको अपडेट कराते रहेंगे। तो दोस्तों बने रहिए हमारे चैनल पर। सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारे सब वीडियो आप तक पहुंच सकें। दोस्तों ये army ki bharti निकली है, हम आपको इसको विस्तार से दिखाते हैं दोस्तों। तो दोस्तों सबसे पहले हम दिखाते हैं आपको सेना में जाने का जज्बा। अगर आपका सेना में जज जाने का जज्बा है तो जाएं, हो जाएं पूरी तरह से तैयार, क्योंकि मंडी में 6 अक्टूबर से भर्ती प्रक्रिया शुरू होने जा रही है। तो दोस्तों ये मंडी में है, इसके बारे में आपको डिटेल बताएंगे दोस्तों। तो दोस्तों बात करते हैं वीडियो की तरफ चलते हैं। दोस्तों आप indian army को लाइक करते हो, जाना चाहते हो तो हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें दोस्तों, ताकि किसी वीडियो से आप वंचित ना रहें। तो दोस्तों बात करते हैं सिरमौर, शिमला, सोलन और किन्नौर के युवाओं के लिए भारतीय सेना में भर्ती होने का भर्ती होने का सुनहरा मौका है। 6 से 14 अक्टूबर तक दोस्तों, 6 से 14 अक्टूबर तक मंडी ज़िले के पंडल मैदान में सेना भर्ती होगी। दोस्तों ये शिमला, सोलन और कन्नौर के कन्नौर में भर्ती होने जा रही है, जो 6 तारीख से 14 तारीख तक अक्टूबर में ये भर्ती चालू होगी दोस्तों। और बात करते हैं आगे दोस्तों, ये भर्ती जो होने जा रही है, ये भर्ती सैनिक तकनीकी पुरुष के लिए, सैनिक तकनीकी गोला बारूद निरीक्षक और पुरुष के लिए, और सैनिक तकनीकी उड्डयन और सैनिक तकनीकी उपचार सहायक एन और पुरुष पदों के लिए। दोस्तों ये भर्ती पुरुषों के लिए हो रही है, जिसमें ये आपके पद दिए हैं। तो दोस्तों ये बहुत अच्छी भर्ती होने जा रही है। कोरोना की वजह से ये भर्ती स्थगित हो गई थी, लेकिन अब फिर से ये बस भर्तियां चालू हो गई हैं दोस्तों। तो हर राज्य में राज्य वाइज निकल रही हैं, किस ज़िले में हो रही हैं, किस राज्य में हो रही हैं, हम आपको सभी वीडियो से वीडियो के माध्यम से अपडेट कराते रहेंगे। तो दोस्तों चलते हैं आगे। दोस्तों बात करते हैं सेना सेना के प्रवक्ता ने बताया कि आवेदन करने वाले युवाएं मापदंड और योग्यता के लिए सेना भर्ती कार्यालय शिमला की ओर से जारी की गई अधिसूचना भारतीय सेना की website W W W join Indian army dot N I C पर देख सकते हैं। तो दोस्तों सेना के प्रवक्ता ने एक आपको वेबसाइट जारी कर दी है, जहां से आप इसको हमको देख सकते हो। और बात करते हैं आगे दोस्तों, उन्होंने बताया है कि उन्होंने बताया कि जो उम्मीदवार रामपुर बुशहर से सैनिक तकनीकी वर्ग के लिए सेना भर्ती कार्यालय शिमला की ओर से ओर से 16 फरवरी 2020 जारी की गई अधिसूचना से में पहले पंजीकृत हो चुके हैं, उन्हें भी दोबारा पंजीकृत करवाना होगा। तो दोस्तों, इन्होंने कहा है कि जो अभ्यर्थी इन्होंने जब ये भर्ती निकली थी फरवरी में, तो उसके बाद मार्च में कोरोना की वजह से लॉकडाउन चल रहा था, तो ये भर्ती स्थगित कर दी थी, लेकिन ये भर्ती फिर से होने जा रही है। तो सेना के प्रवक्ता ने बताया कि जिन्होंने 16 फरवरी को फरवरी में ये इसकी फॉर्म की पंजीकृत कर दिया था, वो फिर से इसको दोबारा पंजीकृत करना होगा। तो आप इसको फिर से दोबारा पंजीकृत करना पड़ेगा। बात करते हैं, सेना प्रवक्ता ने भर्ती के लिए आवेदन करने वाले युवाओं से अपील की है कि वे दलालों और जालसाजों से दूर रहें। सेना की भर्ती में पूर्ण पारदर्शिता बरती जाएगी। दोस्तों, सेना प्रवक्ता ने बताया कि भर्तियों में धांधलेबाजी से बचें, किसी भी प्रकार से दलालों से बचें, और क्योंकि आपकी जो भर्ती होने वाली है पूरी तरह से पारदर्शिता और साफ होने वाली है। तो दोस्तों, किसी भी दलाल से या किसी के चक्कर में ना पड़ें, सिर्फ मेहनत करें। अगर आप जाना चाहते हो, आपके अंदर जज्बा है, तो पूर्ण रूप से अपने आप को तैयार रखें। तो दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट राज्य के नेक्स्ट ज़िले में होने वाली भर्ती के साथ। तो दोस्तों, बने रहिए हमारे चैनल पर। जिसने हमारा चैनल सब्सक्राइब किया है, सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, ठीक है दोस्तों, और बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारी सभी वीडियो आप तक समय तक पहुंच सकें। तो आप हमारे साथ बने रहिए डेट टू डेट, और हम आपको करवाते रहेंगे सभी भर्तियों से अपडेट। तो दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट भर्ती के साथ। जय हिंद दोस्तों, जय हिंद indian army.